इंडिया के सबसे बड़े लर्निंग प्लेटफॉर्म Unacademy पर आपका हार्दिक स्वागत है। अब आप rpsc के एग्जाम भी इंडिया के सबसे बड़े लर्निंग प्लेटफॉर्म पर क्रैक कर सकते हैं। तो इसके लिए प्लस subscription लें और उसके बाद में आपको मिलेंगे unlimited live and recorded courses India के बेस्ट एजुकेटर के द्वारा। तो इसलिए जल्दी से Subscribe कीजिए Unacademy. मेरा नाम Damodar Prasad Sharma है, हिस्ट्री से एमए हूँ, नेट भी किया है और मेरा जो टीचिंग एक्सपीरियंस है वो 15 इयर्स का है। मैंने टीचर एग्जाम क्लियर किया है 2018 में। सबसे पहले आपको Unacademy का लर्निंग ऐप डाउनलोड करना है और इसमें फ्री प्लान को अनलॉक करने के लिए मेरा रेफरल कोड यूज़ करना होगा DAM10। तो इसलिए इसके लिए आपको प्ले स्टोर में जाना है और प्ले स्टोर में जाकर के Unacademy learning app download करना है और मोबाइल नंबर के साथ आपको साइन अप करना है। तो इससे आपको मिलेंगे डेली लाइव क्लासेस। आप अपने एजुकेटर के साथ चैट कर सकते हो, उनके साथ डिस्कस कर सकते हो, अपने डाउट पूछ सकते हो और आंसर पोल में भाग ले सकते हो जबकि क्लास चल रही होती है। आपको मिलेंगे स्ट्रक्चर्ड कोर्सेज। आपको हमारे जो सारे कोर्सेज हैं ना वो एक ही लाइन में मिलेंगे जो आपके एग्जाम सिलेबस के अकॉर्डिंग होंगे और आपको अच्छी तैयारी करने में सहायता करेंगे। आपको मिलेंगे लाइव टेस्ट एंड क्विजेस। आप अपनी जो तैयारी है उसका मूल्यांकन कर सकते हो हमारे रेगुलर मॉक टेस्ट और क्विजेस के द्वारा और अपनी परफॉर्मेंस का डिटेल में एनालिसिस कर सकते हो। आपको मिलेगा अनलिमिटेड एक्सेस। एक बार subscription लेने के बाद आपको हमारे सारे लाइव और रिकॉर्डेड कोर्सेज हैं वो कंफर्टेबली आपके डिवाइस पर देखने को मिलेंगे। फ्री और प्लस प्लान में क्या फ़र्क है? फ्री प्लान में कंप्लीट सिलेबस कवर होता है जबकि प्लस प्लान में कम लिमिटेड सिलेबस कवर होता है, सॉरी फ्री प्लान में, और प्लस प्लान में कंप्लीट सिलेबस कवर होता है। फ्री प्लान में लिमिटेड प्रैक्टिस टेस्ट रहते हैं जबकि प्लस प्लान में अनलिमिटेड प्रैक्टिस टेस्ट रहते हैं। फ्री प्लान में लिमिटेड पीडीएफ नोट्स मिलते हैं जबकि प्लस प्लान में अनलिमिटेड पीडीएफ नोट्स मिलते हैं। फ्री प्लान में doubt clearing session top educator के द्वारा रेगुलरली नहीं होता है जबकि प्लस प्लान में डाउट क्लियरिंग सेशन रेगुलरली होता है टॉप एजुकेटर के द्वारा। प्लस फीचर क्या क्या है? Learn live from the comfort of your home, unlimited access to all courses, top educator जो इंडिया के हैं आपको एक ही प्लेटफॉर्म पे मिलेंगे। आप अपने सिलेबस को कवर कर सकते हो, अपने एग्जाम की कंप्लीट तैयारी कर सकते हो, रेगुलर डाउट क्लियरिंग सेशन में जा सकते हो, लाइव टेस्ट सीरीज में भाग ले सकते हो। इसके बाद में स्टडी मटेरियल मिलेगा आपको पीडीएफ फॉर्मेट में, आंसर राइटिंग सेशन भी रहेंगे, मेंटरशिप एंड गाइडेंस भी रहेगी। डिस्काउंट है subscription पर वो है, वो रहेगा 10%, यानी आपके सामने ये प्लान दिखाई दे रहे हैं। कोई भी प्लान आप लेते हो तो आपको 10% का डिस्काउंट मिलेगा, जबकि शर्त यह है कि आप मेरा रेफरल कोड यूज करते हो DAM10।
फतेह एसआई स्कॉलरशिप टेस्ट, सफलता बस एक कदम दूर। RPSC सब इंस्पेक्टर एग्जाम के लिए रैंक फर्स्ट पे आने वाले को 100% scholarship on 1 year plus subscription, rank second to third को 75% scholarship on 6 months plus subscription, rank 4 to 20 को 50% scholarship on 6 months plus subscription, rank 21 to 75 को 25% scholarship on 6 months plus subscription. Test हर रविवार को लिया जाएगा, एनालिसिस सोमवार को किया जाएगा। ठीक है, गरुड़ 6 मंथ्स बैच कोर्स चल रहा है RPSC एसआई के लिए, 5 अप्रैल से स्टार्ट हुआ है, इसे आप ज्वाइन कर सकते हैं। और इसमें आप यदि इस कोर्स को ज्वाइन करते हो तो रेफरल कोड यूज करना है DAM10, तो आपको 10% का डिस्काउंट मिलेगा। समापन MCQ revision batch course for REET level first के लिए है, ये स्टार्ट हुआ है 6 अप्रैल से, इसे भी आप ज्वाइन कर सकते हो और इसमें भी आपको मिलेगा 10% का डिस्काउंट यदि आप मेरा रेफरल कोड यूज करते हो DAM10। Saksham complete course for RAS prelims 2021, start date है 7 अप्रैल। ठीक है, उसके बाद RPSC RAS foundation batch course 2022, starting date है इसकी 9 अप्रैल, आज से स्टार्ट हुआ है। उसके बाद समापन एमसीक्यू रिवीजन है batch course for REET level second, ये स्टार्ट हुआ है 8 अप्रैल से। ठीक है, RAS RPSC SI पटवार हेडमास्टर वनरक्षक वनपाल junior engineer JVVNL REET level first और सेकंड एस्पायर इंग्लिश मीडियम, ये सारी चीजें आपको मिलेगी Unacademy पे। तो one subscription for all exam, यानी एक बार सब्सक्रिप्शन ले लोगे ना तो आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर सकते हो। ठीक है, ये आपके सामने प्लान दिखाई दे रहे हैं, आप कोई भी प्लान इनमें ले सकते हैं, लेकिन यदि आपको लंबे समय तक अच्छी तैयारी करनी है तो लंबे समय का प्लान लेना होगा, जिससे आप अपनी जो सिलेक्शन है वो सुनिश्चित कर सकोगे। साथ में ही आपको मंथली चार्जेस भी कम पड़ेंगे। जैसे 24 मंथ का प्लान है वो 8,400 रुपये का है, लेकिन आप यदि मेरा रेफरल कोड यूज करते हो DAM10 तो आपको 10% का डिस्काउंट मिलेगा और ये पड़ेगा 7,560 रुपये में। ठीक है, तो आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Unacademy पर। और आज हमारा टॉपिक है पल्लव वंश, जो कांची में स्थापित हुआ था। ठीक है, तो आज अपन थ्योरी पढ़ेंगे इसकी, कांची के पल्लव, तो ध्यान से आप पढ़िएगा। कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं, मैं उसका आंसर दूंगा। ठीक है, तो पल्लव वंश पढ़ लेते हैं अपन। पल्लव वंश की यदि अपन बात करें तो जो पल्लव वंश है ये दक्षिणी भारत में स्थापित हुआ था। कौन से भारत में था? दक्षिणी भारत में स्थापित हुआ था पल्लव वंश। जिस प्रकार से एनसीईआरटी में लिखा गया है उसी प्रकार से मैं आपको इसको करवा रहा हूं पल्लव वंश को, क्योंकि इसी में से उसी प्रकार से क्वेश्चन आते हैं। ठीक है, दक्षिण भारत में स्थापित हुआ था और इनका जो मुख्य केंद्र था, नमस्कार कबीर जी, स्वागत है आपका। मुख्य केंद्र था इनका वो कौन सा था? कांची था। कांची है ये कहां पे पड़ता है? तमिलनाडु में पड़ता है कांची, ये इनका मुख्य केंद्र था। जो पल्लव वंश है इसकी यदि अपन बात करें तो इसकी जो स्थापना है, पल्लव वंश की जो स्थापना है वो हुई थी केंद्र इसका कांची था, पूरा नाम नहीं आया था। इसकी जो स्थापना है यदि अपन बात करें तो पल्लव वंश की स्थापना हुई थी 575 ईस्वी में, यानी 575 ईस्वी में पल्लव वंश की स्थापना हुई थी। गुड इवनिंग ममता जी, स्वागत है आपका। और इसके जो संस्थापक थे पल्लव वंश के, उनका नाम था सिंह विष्णु, यानी संस्थापना किसने की थी? सिंह विष्णु के द्वारा इसकी स्थापना की गई थी। किसकी? पल्लव वंश की 575 ईस्वी में। ठीक है, आज क्वेश्चन नहीं है, आज मैं थोड़े दो तीन दिन ये थोड़े टॉपिक करा रहा हूँ साउथ इंडिया वाले। ठीक है, इसके बाद में इसने अवनी सिंह की उपाधि धारण की थी, यानी सिंह विष्णु की जो उपाधि है वो कौन सी थी? अवनी कुमार की। सिंह विष्णु की उपाधि अवनी कुमार की थी, ये इसकी उपाधि थी। गुड इवनिंग कमलेश जी, स्वागत है आपका। ठीक है, इसके दरबार में बारहवीं रहते थे, यानी बारहवीं थे वो किसके दरबारी थे? सिंह विष्णु के दरबारी थे। ठीक है ना, यानी बारहवीं है वो किसके दरबारी थे? सिंह विष्णु के दरबारी। सिंह विष्णु के दरबारी थे कौन? भारवी। और जो भारवी है उन्होंने आपको पता है कि किरातार्जुनियम की रचना की थी, जो काफी प्रसिद्ध ग्रंथ माना जाता है। और ये जो ग्रंथ है ये किसके द्वारा लिखा गया था? भारवी के द्वारा लिखा गया। कौन सा ग्रंथ था? किरातार्जुनियम। ठीक है ना। हाँ, साउथ इंडिया करा रहा हूं कबीर जी, इसीलिए करा रहा हूं मैं। ठीक है, पल्लवों के जो प्रारंभिक अभिलेख है ना वो प्राकृत भाषा में है। पल्लवों के प्रारंभिक अभिलेख कौन सी भाषा में? प्राकृत भाषा में। यदि अपन बात करें तो निश्चित रूप से जो प्राकृत भाषा है वो निश्चित रूप से प्राचीन भाषाओं में शुमार है। और इनके भी जो प्रारंभिक लेख थे वो कौन सी भाषा में लिखे गए थे? प्रा, प्राकृत भाषा में। यद्यपि इनके जो अधिकतर लेख है ना, मतलब बाद के जो लेख लिखे गए थे वो संस्कृत भाषा में लिखे गए थे। बाद में इनके जो लेख थे वो कौन सी भाषा में लिखे गए? संस्कृत भाषा में। जो पल्लव है उन्हें तोंडई भी कहा जाता है। तोंडई दरअसल तमिल भाषा का शब्द माना जाता है। तोंडई का अर्थ होता है दरअसल ऐसे शासक जो अपनी प्रजा के लिए काम करते हो। ठीक है ना, तो इसलिए पल्लव शासकों को क्या कहा गया था? तोंडई कहा गया। ठीक है, तो इसमें तो आपको इतना ही याद रखना है कि पल्लव वंश का जो साम्राज्य था वो दक्षिणी भारत में था। इनकी राजधानी या जो केंद्र है वो कौन सा था? कांची था। जो पल्लव वंश की स्थापना है वो 575 ईस्वी में हुई। इसका जो संस्थापक था वो कौन था? सिंह विष्णु था। और सिंह विष्णु है उसने उपाधि कौन सी धारण की थी? अवनी कुमार की। इसका जो दरबारी था उसका नाम क्या था? बारहवीं था। और जो बारहवीं है उसने एक ग्रंथ की रचना की थी जिसका नाम क्या था? किरातार्जुनियम। ये ग्रंथ था किसका? भारवी का। आपसे पूछा जाए कि पल्लवों के प्रारंभिक अभिलेख कौन सी भाषा में लिखे गए हैं, तो इनके जो प्रारंभिक अभिलेख हैं ये प्राकृत भाषा में लिखे गए हैं। लेकिन फिर भी ये पूछा जाए भी अधिकतर लेख कौन सी भाषा में है, तो संस्कृत में। जो पल्लव है उन्हें प्रजापालक होने के कारण तोंडई भी कहा जाता है। ठीक है, तो ये पल्लव वंश की यहां से शुरुआत हुई थी।
यदि अपन बात करें तो जो पल्लव थे ना, उन्होंने संस्कृत भाषा में राजकीय संरक्षण प्रदान किया, ठीक है ना। यानी जो पल्लव थे वो हालांकि तमिलनाडु से संबंधित थे, लेकिन उन्होंने जो राजकीय संरक्षण है ना, ये कौन सी भाषा को प्रदान किया था? संस्कृत भाषा को किया था। याद रखना है कि ये जो पल्लव शासक थे ये प्रारंभ में जैन थे। प्रारंभ में कौन से धर्म से संबंधित थे? ये जैन धर्म से संबंधित थे। कौन से वंश के शासक? पल्लव वंश के शासक थे, ये जैन धर्म से संबंधित थे। सिंह विष्णु का जो पुत्र है वो इसका उत्तराधिकारी था, जिसका नाम क्या था? महेंद्र वर्मन प्रथम। इसने शासन किया था 600 ईस्वी से 630 ईस्वी तक, यानी 600 ईस्वी से 630 ईस्वी तक महेंद्र वर्मन प्रथम इनका शासक रहा था। दरअसल जो महेंद्र वर्मन प्रथम है ये सिंह विष्णु का पुत्र था और इसका उत्तराधिकारी था। दरअसल इसने एक ग्रंथ लिखा था, कौन सा? मत विलास प्रहसन। यानी महेंद्र वर्मन प्रथम है, उसके द्वारा कौन से ग्रंथ की रचना की गई थी? मत विलास प्रहसन की रचना की गई थी। यदि अपन बात करें मत विलास प्रहसन की, तो ये जो मत विलास प्रहसन है ना, ये हास्य ग्रंथ माना जाता है। यानी प्रहसन जो भी होते हैं ना, ये दरअसल हास्य ग्रंथ होते हैं। तो एक्चुअल में ये जो हास्य ग्रंथ है ना, इसमें जो कापालिक थे, कापालिक समझ गए, जो शैव धर्म से संबंधित होते थे, और जो बौद्ध भिक्षु थे उन पर व्यंग किया गया था। यानी कापालिकों और बौद्ध भिक्षुओं पर व्यंग किया गया था, ये आपको याद रखना है। जो एक प्रसिद्ध संगीतज्ञ थे जिनका नाम था रुद्राचार्य, ये उनके संगीत गुरु थे, ठीक है ना। यानी प्रथिक, प्रथम जो कह सकते हैं कि संगीत सीखने वाला जो शासक था पल्लव वंश का, वो महेंद्र वर्मन प्रथम था, और इसके संगीत गुरु का नाम क्या था? रुद्राचार्य था। महेंद्र वर्मन ने एक संगीत ग्रंथ की भी रचना की थी जिसका नाम था संगीत बास्य, संगीत बासा। संगीत बासा नामक एक संगीत ग्रंथ की रचना की गई थी, किसके द्वारा? महेंद्र वर्मन प्रथम के द्वारा, ठीक है। तो क्योंकि ये संगीत सीख लिया था इसने किससे? रुद्राचार्य से, और इसीलिए इसने संगीत ग्रंथ की रचना की थी। वैसे जो महेंद्र वर्मन प्रथम है ना, इसने शैव धर्म ग्रहण कर लिया था। कौन सा धर्म ग्रहण किया था इसने? शैव धर्म ग्रहण किया था। मैंने पहले बताया कि इनके प्रारंभिक शासक क्या होते थे? जैन होते थे, लेकिन इसने बाद में शैव धर्म स्वीकार कर लिया था। और इसने शैव धर्म जो स्वीकार किया था वो एक शैव संत के प्रभाव में आकर किया था, जिसका नाम था अपार। यानी शैव संत अपार के प्रभाव में आकर के इसने कौन सा धर्म स्वीकार किया था? शैव धर्म। पहले जो शासक थे वो जैन थे। संगीता जी गुड इवनिंग, स्वागत है आपका। पहले ये जैन थे, ठीक है। महेंद्र वर्मन प्रथम वातापी के चालुक्य शासक पुलकेशिन सेकंड से पराजित हुआ था। तो चालुक्य वंश भी अपन परसों पढ़ेंगे, तो उसमें दोनों चालुक्य पढ़ेंगे, गुजरात वाले और वातापी वाले। तो वातापी के जो चालुक्य शासक थे जिनका नाम था पुलकेशिन सेकंड, उससे पराजित हुआ था कौन? महेंद्र वर्मन प्रथम, यानी पुलकेशिन सेकंड ने महेंद्र वर्मन प्रथम को पराजित किया। ठीक है, महेंद्र वर्मन को पराजित करके इसने क्या किया था कि महेंद्र वर्मन को पराजित करके इसने वातापी के चालुक्य शासक ने दरअसल इनके उत्तरी भाग पर अधिकार कर लिया था, यानी जो पल्लवों का उत्तरी भाग था ना, उस पर अधिकार किया था पुलकेशिन सेकंड ने। ठीक है, उत्तरी भाग पर अधिकार करके इसने दरअसल ये शासन अपने भाई को सौंप दिया था जिसका नाम था विष्णुवर्धन। यानी पुलकेशिन सेकंड ने ये शासन किसको सौंपा था? अपने भाई को सौंपा था जिसका नाम विष्णुवर्धन था। और विष्णुवर्धन ने वहां पर एक नई शाखा चलाई थी चालुक्यों की, जिन्हें वेंगी के चालुक्य कहा गया था। जिन्हें क्या कहा गया था? वेंगी के चालुक्य कहा गया था। और ये शाखा किसने चलाई थी? विष्णुवर्धन ने, जिसे पल्लवों का उत्तरी क्षेत्र जीत करके किसने दिया था? पुलकेशिन सेकंड ने दिया था। यह बात मैंने पहले ही बता दी कि महेंद्र वर्मन प्रथम के प्रभाव में आकर क्या बन गया था? शैव बन गया था। याद रखना है, महेंद्र वर्मन प्रथम है ना, उन्होंने एक और प्रहसन की रचना की थी जिसका नाम था भगवत जुक। यानी भगवत जुक नामक एक प्रहसन यानी एक हास्य और लिखा गया था। इसके जो रचनाकार थे वो भी कौन थे? महेंद्र वर्मन फर्स्ट थे। ठीक है ना। महेंद्र वर्मन फर्स्ट की बात करें तो इनकी उपाधियां भी थी। महेंद्र वर्मन फर्स्ट की उपाधियां कौन सी थी? इन्होंने धारण की थी एक जो उपाधि थी इनकी, एक तो थी मतविलास। मतविलास ये किसकी उपाधि थी? महेंद्र वर्मन प्रथम की। एक इनकी उपाधि थी विचित्र चित्त। कौन सी थी? विचित्र चित्त। ये उपाधि भी किसकी थी? महेंद्र वर्मन प्रथम की। और एक इसकी उपाधि थी गुणभर। कौन सी उपाधि थी? गुणभर। तो ये तीनों उपाधियां ना, ये किसकी थी? महेंद्र वर्मन प्रथम की थी। ठीक है ना। तो आपको बस इतना याद रखना है, महेंद्र वर्मन प्रथम सिंह विष्णु का पुत्र था और उसके बाद में ये उत्तराधिकारी था उसका। इसने एक ग्रंथ लिखा था मतविलास प्रहसन, हास्य ग्रंथ था जिसमें कापालिकों और बौद्ध भिक्षुओं पर व्यंग किया गया था। प्रसिद्ध संगीतज्ञ रुद्राचार्य इनके संगीत गुरु थे और महेंद्र वर्मन प्रथम ने एक संगीत ग्रंथ की रचना की जिसका नाम था संगीत भाषा। ठीक है, याद रखना है कि दरअसल ये पहले जैन था और बाद में शैव संत के प्रभाव में आ गया था अपार के, जिसके बाद में इसने शैव धर्म ग्रहण किया था। ये महेंद्र वर्मन प्रथम से पराजित हुआ था जो वातापी के चालुक्य वंश का शासक था। महेंद्र वर्मन प्रथम को पराजित करके इसने पल्लवों के उत्तरी क्षेत्र पर अधिकार किया था और वो क्षेत्र इसने अपने भाई को सौंपा था जिसका नाम था विष्णुवर्धन। और जो विष्णुवर्धन था ना, उसने वहां पर वेंगी के चालुक्य वंश की शाखा चलाई थी। ठीक है, महेंद्र वर्मन प्रथम उसने एक और प्रहसन लिखा था जिसका नाम था भगवत जुक। इसकी उपाधियां कौन सी थी? मतविलास, विचित्रचित और गुणभर। तो ये था कौन? महेंद्र वर्मन प्रथम। ठीक है, अब अपन बात करते हैं किसकी? नरसिंह वर्मन प्रथम की।
मैं नरसिंहवर्मन प्रथम की बात करें तो ये शासक रहा था 630 से लेकर 668 ईस्वी तक। 630 ईस्वी से 668 ईस्वी तक नरसिंहवर्मन प्रथम रहा था। आपसे पूछा जाए कि पल्लव वंश का सबसे शक्तिशाली शासक कौन था, तो नरसिंहवर्मन प्रथम था, ठीक है ना। पल्लव वंश का सबसे शक्तिशाली शासक कौन था? नरसिंहवर्मन प्रथम था। इसने 642 ईस्वी में बादामी पर अधिकार कर लिया था। ये एनसीईआरटी की जो बुक है ना ट्वेल्थ की, उसी में से मैं आपको पढ़ा रहा हूं पूरा का पूरा, ठीक है ना। तो 642 ईस्वी में इसने बादामी पर अधिकार कर लिया था और पुलकेशिन सेकंड को पराजित करके युद्ध में मार डाला था, ठीक है ना। यानी 642 ईस्वी में इसने बादामी, बादामी वातापी को ही कहते थे। किसको कहते थे? वातापी को, जो वर्तमान में महाराष्ट्र में पड़ता है। दरअसल बादामी या जो वातापी है ना, ये नासिक जो क्षेत्र है ना वर्तमान में, उसे ही कहते थे। तो वहां पर आक्रमण किया गया था किसके द्वारा? नरसिंहवर्मन प्रथम के द्वारा। और नरसिंहवर्मन प्रथम ने यहां पर आक्रमण करके यहां के शासक को पराजित किया था, जिसका नाम क्या था? पुलकेशिन सेकंड। और पुलकेशिन सेकंड को इसने पराजित करके मार डाला था। किसने? नरसिंहवर्मन प्रथम ने। उसके बाद में इसने एक उपाधि धारण की थी जिसका नाम था वातापी कोंड। यानी पुलकेशिन सेकंड को पराजित करने के बाद इसने कौन सी उपाधि धारण की थी? वातापी कोंड की उपाधि धारण की। दरअसल यदि अपन दक्षिण में चलेंगे ना, तो कई शासकों ने कई उपाधियों के आगे कोंड शब्द लगाया था। कोंड का अर्थ होता है अधिपति। कोंड का अर्थ क्या होता है? अधिपति होता है। तो ये वहां पर जब अधिकार कर लेते थे ना, तो लास्ट में कोंड लगाते थे। जैसे इसने वातापी कोंड लगाया, मतलब ये वातापी का अधिपति बन गया था। कौन? नरसिंहवर्मन प्रथम। ये जो इसने विजय प्राप्त की थी, इसका जो उल्लेख है वहां पर वातापी में एक वर्तमान में मंदिर बना हुआ है, मल्लिकार्जुन मंदिर। कौन सा मंदिर बना है वर्तमान में? मल्लिकार्जुन मंदिर बना है। और उसके पीछे जो पाषाण है ना, यानी जो पत्थर है उसके पीछे, उसके ऊपर ये विजय का उल्लेख किया गया है। किसके द्वारा? नरसिंहवर्मन प्रथम के द्वारा, जिसने पराजित करके मार डाला था पुलकेशिन सेकंड को। नरसिंहवर्मन प्रथम है ना, उसके समय श्रीलंका में संघर्ष चल रहा था। दरअसल एक राजकुमार था मानवर्मन, यानी एक राजकुमार का नाम क्या था? मानवर्मन। अब जो मानवर्मन है ना, उसका अपने भाइयों के साथ संघर्ष था और इसीलिए इसने नरसिंहवर्मन प्रथम के पास संदेश भेजा था कि तुम मेरी सहायता करो। और इसीलिए जो नरसिंहवर्मन प्रथम है, उसने मानवर्मन की सहायता के लिए एक सेना भेजी थी। कहां पे? श्रीलंका में।
ठीक है, कहां भेजी गई थी? श्रीलंका में भेजी गई थी। तो आपसे पूछा जाए कि श्रीलंका में मानवर्मन की सहायता के लिए सेना भेजने वाला दक्षिण भारत का शासक कौन था? ये पूछा भी गया, कई बार एग्जाम में आ चुका है ये क्वेश्चन। तो ये किसने भेजी थी सेना? नरसिंह वर्मन प्रथम ने भेजी थी। अब नरसिंह वर्मन प्रथम की सेना जैसे ही गई थी, मानवर्मन के जो विद्रोही थे वो घबरा गए थे और इन्होंने उसे ही शासक घोषित कर दिया। यानी उन्होंने शासक किसे बना दिया? मानवर्मन को बना दिया। ठीक है ना। उसके बाद में जो नरसिंह वर्मन प्रथम है ना, उसने महाबलीपुरम में एकास्मक रथ मंदिरों का निर्माण कराया। तो मंदिरों को अपन अलग से पढ़ेंगे लास्ट में, ठीक है। यहां पर तो मैं सीधा ही बता रहा हूं कि इसने एकास्मक रथ मंदिरों का निर्माण करवाया था। किसने? नरसिंह वर्मन प्रथम ने। याद रखिएगा कि यदि पल्लव वंश में कोई क्वेश्चन सबसे महत्वपूर्ण यदि पूछे जाएंगे तो मंदिरों में से पूछे जाएंगे, क्योंकि जो पल्लवों के मंदिर है ना, ये बहुत ही ज्यादा प्रसिद्ध माने जाते हैं, ठीक है ना। तो इसलिए जो नरसिंह वर्मन प्रथम है उसने महाबलीपुरम में एकास्मक रथ मंदिरों का निर्माण करवाया था और इसने उपाधि दी थी महामल की। कौन सी उपाधि धारण की थी? महामल की। और इसने एक नगर भी बसाया था मामलपुर, और उसी का नाम महाबलीपुरम है। यानी जो मामलपुर है ना, उसी को क्या कहा जाता है? महाबलीपुरम कहते हैं, जो वर्तमान में कहां पड़ता है? तमिलनाडु में पड़ता है, ठीक है। याद रखना है कि उसी के शासनकाल में चीनी यात्री वेनसांग है ना, वो कांची में आया था। यानी जब इसका शासनकाल चल रहा था, किसका? नरसिंह वर्मन प्रथम का, तो उस समय कांची में कौन आया था? चीनी यात्री वेनसांग आया था। और वेनसांग के साथ उसकी मुलाकात हुई थी कहां पे? कांची में। जो वेनसांग है ना, उसने सियुकी नामक ग्रंथ में वर्णन किया था किसका? गौरव जी स्वागत है आपका, जय हिंद। सियुकी जो नामक ग्रंथ है ना, उसमें वेनसांग ने वर्णन किया था कांची का। तो इसमें वेनसांग ने लिखा था कि कांची उस समय उस क्षेत्र में, यानी वो क्षेत्र कौन सा था? दक्षिणी भारत था। कौन सा था? दक्षिणी भारत था। और हाँ जी, मामल शैली में वो अपन आगे कराएंगे, तो मंदिर अभी ठीक है ना, मंदिर लास्ट में कराएंगे, ठीक है। तो दक्षिणी भारत में दरअसल जो कांची क्षेत्र था, कांची क्षेत्र, उसे शिक्षा का सबसे बड़ा केंद्र बताया था किसने? वेनसांग ने। तो जैसे उत्तर भारत में शिक्षा का केंद्र कौन सा था? नालंदा था। वैसे ही दक्षिणी भारत में शिक्षा का जो केंद्र था वो कौन सा था? यहाँ पे कांची था। ये आप याद रख लेना, ठीक है ना। तो पूछा जाए प्राचीन भारत में उत्तर भारत का केंद्र नालंदा, दक्षिणी भारत का केंद्र कांची था, मध्य भारत का केंद्र दारा था जो एमपी में पड़ता है, पूर्व जो भारत है उसका जो केंद्र था वो नदिया था जो बंगाल में है, और पश्चिमी भारत का जो केंद्र था वलभी था जो गुजरात में है, ठीक है ना। तो ऐसे ही दक्षिण में कौन सा केंद्र था? कांची था।
शैव आचार्य जो सुंदर मूर्ति है ना, वो भी पल्लव काल में थे। न्याय भाष्य का मतलब इसी के काल में एक शैव संत था जिसका नाम क्या था? सुंदर मूर्ति था। सुंदर मूर्ति है ये, ठीक है ना। तो सुंदर मूर्ति है ना, वो इसी के समय था। किसके समय था? नरसिंह वर्मन प्रथम के समय। इसी के दरबार में न्याय भाष्य का लेखक रहता था जिसका नाम क्या था? वात्सायन। वात्सायन जिसने एक और ग्रंथ भी लिखा था जिसका नाम क्या था? कामसूत्र था। कौन सा था? कामसूत्र। हाँ गौरव जी, थ्योरी की क्लास चल रही है आज। दक्षिण भारत के जो कई मांग कर रहे थे स्टूडेंट कि आप वीडियो डालो दक्षिणी भारत का, ठीक है, तो इसलिए मैं साउथ इंडिया के करा रहा हूँ इसमें, ठीक है। तो इसने कामसूत्र नामक ग्रंथ की रचना की थी। किसने? वात्सायन ने। तो न्याय भाष्य का लेखक भी वात्सायन था और कामसूत्र का लेखक भी कौन था? वात्सायन था। यदि अपन बात करें तो कांची का विश्वविद्यालय, ये मैंने पहले ही बता दिया, शिक्षा का महान केंद्र था। और जब वेनसांग यहाँ पर आया था ना, तो उस समय कदम वंश का एक राजकुमार था जिसका नाम क्या था? मयूर शर्मन। कदम वंश का राजकुमार कौन था? मयूर शर्मन था। और वह यहाँ पर शिक्षा ग्रहण कर रहा था। तो मतलब निश्चित है कि दूसरे राज्यों से राजकुमार यहाँ पर शिक्षा ग्रहण करने आते थे, तो निश्चित है कि यह शिक्षा का बड़ा केंद्र था। कौन सा? कांची। इसके बाद में जो शासक बने थे वो कौन बने थे? महेंद्र वर्मन द्वितीय और परमेश्वर वर्मन प्रथम, ठीक है। तो इनका ज्यादा वर्णन नहीं है, आपको मैं नरसिंह वर्मन का यहाँ पे याद रखना है, ठीक है। तो नरसिंह वर्मन प्रथम आपको याद रखना है कि पल्लव वंश का सबसे शक्तिशाली शासक कौन था? नरसिंह वर्मन प्रथम। 642 ईस्वी में इसने वातापी या बादामी पर अधिकार किया। पुलकेशिन सेकंड को इसने पराजित करके मार डाला। जानकारी कहां पे मिलती है? मल्लिकार्जुन मंदिर है ना, उसके पीछे पाषाण पर उत्कीर्ण है। पुलकेशिन सेकंड को मारकर इसने कौन सी उपाधि धारण की थी? वातापी कोंड की उपाधि धारण की। आपसे पूछा जाए कि श्रीलंका के शासक मानवर्मन है ना, उसे राजगद्दी प्राप्त करने के लिए कौन से शासक ने सेना भेजी थी? तो उसका नाम क्या था? नरसिंह वर्मन प्रथम था। और तमिल श्रीलंका में ही एक कासकुड्डी ताम्र पत्र है, उसमें इस बात की जानकारी मिलती है। नरसिंह वर्मन प्रथम ने महाबलीपुरम में एकास्मक रथ मंदिरों का निर्माण करवाया और इसने उपाधि भी धारण की थी, कौन सी? महामल की। मामलपुर नगर की स्थापना की थी, जिसे ही वर्तमान में महाबलीपुरम कहा जाता है। पूछा जाए कि चीनी यात्री वेनसांग है ना, वो कौन से पल्लव शासक के काल में आया था? तो किसके काल में आया था? महेंद्र सॉरी नरसिंह वर्मन प्रथम के काल में आया था। कब आया था? 641 ईस्वी में। इसका जो दरबारी था वो शैव आचार्य सुंदर मूर्ति था और वात्सायन भी इसका दरबारी था, जिसने ग्रंथ लिखे थे कौन से? न्याय भाष्य और काम सूत्र लिखे थे। उस समय कांची का विश्वविद्यालय शिक्षा का बड़ा केंद्र था, यानी दक्षिण भारत में शिक्षा का सबसे बड़ा केंद्र कौन सा माना जाता था? कांची माना जाता था, ठीक है। कदमवंशीय राजकुमार जो मयूर शर्मन था वो शिक्षा ग्रहण करने के लिए कहां पे आया था? कांची में आया था, ठीक है।
उसके बाद में इनके शासक कौन बने थे? नरसिंह वर्मन सेकंड बने थे। कौन बने थे इनके शासक? नरसिंह वर्मन सेकंड। जो नरसिंह वर्मन सेकंड है उन्हें किस नाम से जाना जाता है? राज सिंह के नाम से जाना जाता है। इनका जो शासनकाल था वो कब से कब तक रहा था? 680 से लेकर 720 तक, यानी 680 से लेकर 720 तक इसका शासन रहा था। किसका रहा था? नरसिंह वर्मन प्रथम का। याद रखना है कि इसने उपाधियां कौन कौन सी धारण की थी। नरसिंह वर्मन प्रथम है, उसकी जो उपाधि थी एक तो थी राज सिंह की उपाधि। कौन सी थी? राज सिंह। एक इसने उपाधि धारण की थी शंकर भगत की उपाधि। कौन सी उपाधि धारण की थी इसने? शंकर भगत की उपाधि इसने धारण की थी। और एक उपाधि और थी इसके पास जिसका नाम था आगम प्रिय। तो ये जो तीनों उपाधियां हैं ये किसके द्वारा धारण की गई थी? नरसिंह वर्मन द्वितीय के द्वारा धारण की गई थी। इसने कांची का कैलाशनाथ मंदिर बनाया और महाबलीपुरम का कौन सा मंदिर बनवाया था? सौर मंदिर। तो इनकी चर्चा अपन आगे करेंगे इन मंदिरों की, ठीक है ना। याद रखना है कि इसकी जो राजसभा थी ना, उसमें जो प्रसिद्ध लेखक थे उनका नाम था दंडीन। क्या नाम था? दंडीन, जो प्रसिद्ध लेखक थे इसकी राजसभा में, ठीक है। उसने दो ग्रंथ लिखे थे। एक तो लिखा था उसने दस कुमार चरित, यानी दंडीन ने कौन सा ग्रंथ लिखा था? एक तो दस कुमार चरित लिखा था और दूसरा जो इसका ग्रंथ था उसका नाम क्या था? काव्यादर्श, ठीक है ना। यानी दस कुमार चरित और काव्यादर्श की जो रचना है वो दंडीन ने की थी। और पूछा जाए कि दंडीन किसका दरबारी था, तो दंडीन किसका दरबारी था? नरसिंह वर्मन सेकंड का दरबारी था, ठीक है। उसने अपना एक दूत मंडल चीन भेजा था, यानी चीन में एक दूत मंडल भेजा गया था किसके द्वारा? नरसिंह वर्मन सेकंड के द्वारा। चीनी बौद्ध यात्रियों के लिए इसने नागपट्टनम में एक बौद्ध विहार का निर्माण करवाया। हालांकि ये खुद शैव था, फिर भी इसने एक बौद्ध विहार का निर्माण करवाया था। कहां पे? नागपट्टनम में, जो कहां पड़ता है? तमिलनाडु में पड़ता है। तो ये इनके मेन शासक थे जो मैंने अभी तक बताए हैं, ठीक है ना। तो नरसिंह वर्मन द्वितीय 680 से 720 तक कांची के कैलाश मंदिर और महाबलीपुरम के सौर मंदिर का निर्माता, राजसभा में दरबारी दंडीन, रचना की थी दस कुमार चरित और काव्यदर्श की। दूत मंडल इन्होंने भेजा था चीन में और चीनी बौद्ध यात्रियों के लिए नागपट्टनम में एक बौद्ध विहार का इसने निर्माण करवाया। उपाधियां इसकी कौन सी थी? राज सिंह की, शंकर भगत की और आगम प्रिय की। ये उपाधियां थी नरसिंह वर्मन द्वितीय की। तो ये इनके मेन राजा थे। अब जो लास्ट के कुछ राजा है उनके बारे में थोड़ा पढ़ लेते हैं। नंदी वर्मन सेकंड, ये 731 से लेकर 795 तक रहा था। ये पल्लवों की समानांतर शाखा का शासक था।
ठीक है ना। दरअसल ये एक्चुअल में क्या था कि परमेश्वर वर्मन सेकंड, यानी इसके बाद में एक शासक हुआ था परमेश्वर वर्मन सेकंड, जिसका शासनकाल रहा था 720 से लेकर 731। इसकी जब मृत्यु हो गई थी परमेश्वर वर्मन सेकंड की, उसके बाद में शासक बना था कौन? नंदी वर्मन सेकंड। याद रखना है कि इसने कांची में मुक्तेश्वर मंदिर का और बैकुंठ में पेरुमल मंदिर का निर्माण करवाया, यानी इसने दो मंदिर बनवाए थे मेनली। हालांकि कांची का मुक्तेश्वर मंदिर है ना, इसका मेन निर्माता राज सिंह ही था। कौन था? नरसिंह वर्मन सेकंड था। लेकिन इसने फिर इसका पुनर्निर्माण करवाया था, किसने? नंदी वर्मन सेकंड ने। यह वैष्णव मत का अनुयायी था। कौन से मत का था? वैष्णव। अभी तक जितने भी थे अपन ने क्या पढ़े थे? शैव पढ़े थे। लेकिन ये जो नंदीवर्मन सेकंड है ना, ये कौन से मत का अनुयायी था? शैव मत, सॉरी वैष्णव मत का अनुयायी था। कौन से का था? वैष्णव। अभी तक जो पढ़ रहे थे वो क्या थे? शैव थे। बाद में इनका जो शासक है वो कौन बना था? दंती वर्मन, जो सात सौ पिचानवे से लेकर आठ सौ पैंतालीस तक रहा। जो दंतीवर्मन है ना, उसके समय एक वैष्णव संत था जिसका नाम क्या था? तिरुमंगाई। क्या नाम था? तिरुमंगाई। ये वैष्णव संत था जो किसके समकालीन था? दंतीवर्मन के समकालीन था, ठीक है ना, तिरुमंगाई नामक संत। नंदीवर्मन द्वितीय शैव मतानुयायी था। नंदीवर्मन तृतीय, सॉरी नंदीवर्मन तृतीय था, वो कौन से मत का था? शैव मत का था। तमिल के प्रसिद्ध ग्रंथ जिसका नाम है भरत वेणवा, वेसवा नहीं है, भरत वेणवा। कौन सा ग्रंथ? ये बहुत बार एग्जाम में आता है, भरत वेणवा। भरत वेणवा, इसके जो लेखक थे वो कौन थे? पेरू देवनार। कौन थे? पेरू देवनार। ये भरत वेणवा के क्या थे? लेखक थे। तो ये है ना, ये दरअसल किसके दरबार में रहते थे? नंदीवर्मन तृतीय के दरबार में रहते थे, ठीक है ना। उसके बाद इनका एक शासक बना था नरपतुंग वर्मन शासक बना। इनका जो अंतिम शासक था उसे कौन सा माना जाता है? अपराजित माना जाता है। यानी इनका अंतिम शासक कौन था? अपराजित था। ये कब से कब तक रहा था? आठ सौ उन्यासी से लेकर आठ सौ सत्तानवे तक रहा था। ये जो अपराजित है ना, इसे चोल वंश के शासक, कौन से वंश के? यानी उसके बाद यहां पर कौन सा वंश आ चुका था? चोल वंश। चोल वंश का शासक था जिसका नाम था आदित्य प्रथम। क्या नाम था? आदित्य प्रथम। यानी चोल वंश का जो शासक है आदित्य प्रथम, उसने अपराजित को पराजित कर दिया। मतलब अपराजित पराजित हो गया किससे? आदित्य प्रथम से। और इसके साथ ही इसने पल्लव वंश का अंत कर दिया और पल्लवों के साम्राज्य में कौन सा साम्राज्य स्थापित कर लिया? चोल साम्राज्य।
वैसे है ना, चोल वंश है ना, उसका संस्थापक आदित्य प्रथम नहीं था। चोल वंश का जो संस्थापक है वो विजयालय था। कौन था? विजयालय। चोल वंश का संस्थापक कौन था? विजयालय था। दरअसल जो विजयालय है ना, ये पहले पल्लवों के नियंत्रण में शासन करता था। यानी पहले विजयालय एक स्वतंत्र शासक नहीं था, बल्कि किसके नियंत्रण में शासन कर रहा था? पल्लवों के नियंत्रण में शासन कर रहा था। ठीक है, लेकिन इनका जो शासक था आदित्य प्रथम, उन्होंने पल्लवों को हराया और स्वतंत्र शासक के रूप में चोल वंश की स्थापना कर दी। ठीक है, कब? आठ सौ सत्तानवे ईस्वी में। ठीक है, तो आपको याद रखना है कि प्रसिद्ध वैष्णव संत तिरुमंगाई किसके समकालीन था? दंती वर्मन के। भरत वेणवा का रचयिता पेरू देवनार किसकी राजसभा में रहता था? नंदी वर्मन तृतीय के। पल्लव वंश का अंतिम जो शासक था वो कौन था? अपराजित था। और अपराजित को पराजित किसने किया था? आदित्य प्रथम ने, जो चोल वंश का शासक था आठ सौ सत्तानवे ईस्वी में। पूछा जाए कि चोल वंश का संस्थापक किसको माना जाता है? विजयालय को माना जाता है। और इसने स्थापना कब की थी? आठ सौ पचास ईस्वी में की थी। कब की थी? आठ सौ पचास ईस्वी में। दरअसल जो विजयालय है ना, ये पहले पल्लव जो थे ना, उनके सामंत का काम करता था। तो ये हमने पढ़े पल्लवों के महत्वपूर्ण शासक कहां पर? दक्षिणी भारत में। यानी मुख्य रूप से आपको इन्हीं चीजों को याद करना है यदि आप एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, क्योंकि एनसीईआरटी में ये चीजें लिखी गई है। याद रखना है कि जो पल्लव थे ना, उन्हें संगम साहित्य में तोडियर कहा गया है। क्या कहा गया है? तोडियर। ठीक है ना, क्लियर हो गया ना गौरव जी? ठीक है। पल्लवों को संगम साहित्य में किस नाम से जाना जाता है? तोडियर नाम से जाना जाता है। तोडियर ये एक ऐसे शासक थे जो कि दरअसल साम्राज्य के निर्माता थे, यानी साम्राज्य के निर्माता जिनके समय में साम्राज्य था वो उफान पर था, कहने का मतलब उनका स्वर्ण काल था, उन्हें तोडियर कहा गया है। संगम साहित्य आप समझते हो ना कि संगम साहित्य तो पहले आया था दरअसल, अब यहाँ पे तो संगम साहित्य कोई मतलब नहीं है, क्योंकि जो संगम साहित्य जब आया तब पल्लव वंश पहले भी चल रहा था। मतलब तो अपन तो ये जो पल्लव वंश है ना, ये तब का पढ़ रहे हैं जब मौर्योत्तर काल, सॉरी गुप्तोत्तर काल आ गया था। कौन सा काल आ गया था? गुप्तोत्तर काल आ गया था। तो उन्हीं के बारे में अपन यहाँ पे अध्ययन कर रहे हैं। ठीक है, याद रखना है कि बौद्ध विद्वान दिग्नाग भी चौथी शताब्दी में शिक्षा ग्रहण करने कांची आया था। यानी पहले जो पल्लवों का शासन था वो चौथी शताब्दी में चल रहा था, और उस समय बौद्ध विद्वान दिग्नाग, दरअसल ये कहाँ का? तिब्बत का निवासी था, और ये शिक्षा ग्रहण करने कहाँ आया था? कांची आया था। विष्णुगोप प्राचीन पल्लव शासक था। इसका उल्लेख समुद्रगुप्त की प्रयाग प्रशस्ति में मिलता है। मैंने आपको बताया था ना, कल परसों क्वेश्चन कराए थे गुप्त काल वाले, ठीक है। तो उसमें जो विष्णुगोप है ना, वो कहाँ का शासक था? पल्लव शासक था, प्राचीन काल का।
तिरुज्ञान समंदर शैव संत था जो महेंद्र वर्मन प्रथम के समय था, यानी महेंद्र वर्मन प्रथम के समय एक शैव संत था जिसका नाम क्या था? तिरुज्ञान संबंदर था। पल्लव शासन ब्राह्मण धर्म के अनुयायी थे, यानी जो पल्लव शासक थे ये कौन से धर्म के अनुयायी माने जाते हैं? ब्राह्मण धर्म के अनुयायी माने जाते हैं। पल्लव काल में ही नैनार तथा आलवार ने भक्ति आंदोलन प्रारंभ किया। तो ये क्वेश्चन पिछली बार रीट में आया था ना कि नैनार किसे कहते थे? शैव संतों को कहते थे। तो ये जो शैव संत नैनार और आलवार जो कि वैष्णव संत थे, उनका जो आंदोलन है वो कौन से वंश के समय में हुआ था? हाँ पंडित, ठीक है, पल्लव वंश के समय में हुआ था, ठीक है ना। तो आपसे पूछा जाए कि दक्षिणी भारत में जो शैवों यानी नैनारों और आलवारों संतों ने भक्ति आंदोलन जो प्रारंभ किया था वो कौन से शासकों के समय किया था? तो ये पल्लव शासकों के समय किया गया था। अब अपन पढ़ते हैं पल्लव कला तथा स्थापत्य। ये मोस्ट इंपोर्टेंट चीज है पल्लव वंश में, ठीक है। पल्लव काल कला एवं स्थापत्य के लिए काफी प्रसिद्ध माना जाता है। पल्लव कला ही द्रविड़ कला शैली का आधार बनी। द्रविड़ शैली आप जानते हो ना कि जिसमें जो मंदिर है ना वो काफी ऊंचाइयों पर स्थित होते हैं और उनका जो शिखर है वो कैसा होता है? अष्टभुजाकार होता है, यानी कि एक प्रकार से कह सकते हैं कि कलश नुमा होता है। तो इन्हीं की स्थापत्य थी ना, उसी के बाद में कौन सी कला विकसित हुई थी? द्रविड़ कला विकसित हुई। तो ये क्वेश्चन भी कई बार एग्जाम में आ चुका है कि जो दक्षिण भारत की द्रविड़ कला शैली थी वो कौन सी शैली का आधार बनी थी? तो पल्लव काल की जो स्थापत्य कला है ना उसकी आधारभूत आगे विकास था कौन सी कला? द्रविड़ शैली, ठीक है ना। दक्षिण भारत की मंदिर स्थापत्य में तीन प्रमुख अंग थे, यानी पल्लवों के समय मंदिर के कितने अंग थे? तीन थे। एक तो मंडप थे। मंडप जानते हो ना, जैसे जो मंदिर होता है उसमें एक जिसमें मूर्ति स्थापित होती है, एक वर्गाकार कक्ष होता है, उसे क्या कहते हैं? मंडप कहते हैं। इसके चारों ओर जो जिसमें कि फेरी लगाई जाती है वो क्या होता है? प्रदक्षिणा पथ ग्रह होता है, होता है ना प्रदक्षिणा पथ ग्रह है, ठीक है ना। उसके बाद में जिसके नीचे मूर्ति स्थापित की जाती है उसे क्या कहते हैं? गर्भगृह कहते हैं। यही तो होते हैं मंदिर, ठीक है। उसके बाद में मंदिर के बाहर और अंदर के बीच में जो स्थान होता है उसे अंतराल नाम दिया जाता है, उसे क्या कहते हैं? अंतराल कहते हैं, ठीक है ना। तो इनमें एक तो मंडप मंडप बने थे, मतलब और कोई हिस्सा नहीं बना था, केवल क्या बने थे? मंडप। और साथ में रथ बने थे। रथ समझ गए ना आप, जैसे जो पहाड़ है पत्थर है उन्हें काट करके किसकी आकृति बनाई गई थी? रथ की। और साथ में बने थे विशाल मंदिर। और ये जो विशाल मंदिर है ना, यही एक प्रकार से कौन सी शैली का आधार बने थे? द्रविड़ शैली का आधार बने।
पल्लव जो वास्तुकला है उसे पर्सी ब्राउन ने चार भागों में बांटा है, यानी पर्सी ब्राउन ने उन्हें कितने भागों में बांटा है? चार भागों में बांटा है पल्लवों की वास्तुकला को। तो एक तो है ना जो महेंद्र वर्मन के समय चली थी, उसे कौन सी शैली कह दिया? महेंद्र वर्मन शैली। ठीक है, एक नरसिंह वर्मन प्रथम के समय चली थी, उसे कौन सी शैली कह दिया? मामल शैली। ठीक है, इसके बाद में जो तीसरी शैली थी जो नरसिंह वर्मन सेकंड के समय चली थी, उसे कौन सी शैली कह दिया था? राज सिंह शैली। कौन सी शैली कहा गया? राज सिंह। और जो चौथी शैली थी जो कि नंदी वर्मन और अपराजित के समय चली थी, उसे क्या कह दिया गया? नंदी वर्मन व अपराजित शैली। सुरेंद्र जी स्वागत है आपका। ठीक है, अपराजित शैली। तो ये चार प्रकार की मंदिर निर्माण शैलियां थी। कौन से काल में? पल्लव काल में। ऐसे पर्सी ब्राउन ने चार भागों में बांटा है। किसने बांटा है? पर्सी ब्राउन ने। सबसे पहले जो शैली थी वो कौन सी थी? महेंद्र वर्मन शैली। 610 से लेकर लगभग 640 तक इस शैली के मंदिर बनते रहे थे। इसमें क्या होता था कि इसमें कठोर पाषाणों को काटकर, हाँ आईएएस क्या हुआ, इसमें कठोर पाषाणों को काटकर गुहा मंदिरों का निर्माण किया गया था, जिन्हें क्या कहा गया था? मंडप कहा गया। उन्हें क्या कहा गया था? मंडप। समझ गए ना कैसे गुहा मंदिर, यानी जैसे पहाड़ होता है ना, उसको काट करके जो अंदर कोई निर्माण होता है उसे गुहा कहते हैं। क्या कहते हैं उसे? गुहा कहते हैं। और ये जो गुहा थी ना, ये मंडप के रूप में स्थापित की गई, मतलब उसमें एक वर्गाकार कक्ष बना दिया गया पहाड़ को खोद करके। ठीक है ना, तो ये केवल मंडप बनाया गया था। कौन सी शैली में? महेंद्र वर्मन शैली में। दरअसल ये मंडप साधारण स्तंभ युक्त बरामदे, यानी इसमें स्तंभ भी लगाए गए थे, बरामदे टाइप में बना दिया गया था। ठीक है ना। गुड इवनिंग जी तंवर जी, स्वागत है आपका। ठीक है ना। दरअसल यहाँ पे बरामदे बनाए बना दिए गए थे, किसके? मंडपों के, जिनकी पिछली दीवारों पर एक या दीवारों, जिनकी जो पिछली दीवारें थी ना, उन पर एक या अधिक कक्ष बनाए गए हैं। दरअसल जो मंडप था ना, दरअसल इसकी जो पिछली दीवार थी तो इसके पीछे एक या दो कक्ष बना दिए जाते थे, तो इस तरह से ये मंडप तैयार हो जाता था। महेंद्रवर्मन शैली के मंडप मंडपों में प्रमुख कौन सा है? एक तो है मंडक पट्टू का त्रिमूर्ति मंडप, यानी पूछा जाए कि महेंद्रवर्मन शैली के प्रसिद्ध मंडप कौन कौन से हैं, तो मंडक पट्टू का त्रिमूर्ति मंडप है। एक पलवरम का पंचपांडव मंडप है, पलवरम का कौन सा है? पंचपांडव मंडप। और एक है महेंद्र बाड़ी का महेंद्र विष्णु मंडप। यानी तीन ये जो मंडप है ना, ये महेंद्र वर्मन शैली के काफी प्रसिद्ध माने जाते हैं। तो महेंद्र वर्मन शैली क्लियर हो गई ना आपके, कि इसमें आपको बस इतना याद रखना है, कठोर पाषाणों को काट करके गुहा मंदिर बनाए गए थे, ये वास्तव में कोई मंदिर नहीं थे पूरे के पूरे, केवल बस मंडप बना दिए गए, वर्गाकार कक्ष बना दिया गया और इसके पीछे है ना एक या दो कक्ष अतिरिक्त बना दिए गए। ये जो मंडप थे ना, ये वास्तव में ऐसा नहीं कि छोटा सा गेट था, जैसे बरामदे होते हैं ना उस टाइप में बनाए गए थे और इनके स्तंभ लगाए गए थे। यूट्यूब पे देख लेना, आपको दिख जाएंगे ये, ठीक है ना। तो ये निश्चित रूप से देख सकते हो आप इन मंदिरों को, काफी सुंदर मंदिर माने जाते हैं जो उस समय की काफी अच्छी शैली थी, ठीक है ना। और इनके प्रसिद्ध मंदिर कौन से है? मंडक पट्टू का त्रिमूर्ति मंडप है, पलवरम का पंच पांडव मंडप है और महेंद्र बाड़ी का महेंद्र विष्णु मंडप है। तो ये तीन है ना वो इस शैली के प्रसिद्ध मंडप माने जाते हैं, ठीक है। Thank you सभी को। नेक्स्ट चलते हैं अपन, ये मोस्ट इंपोर्टेंट है, ठीक है ना, मामल शैली। इस शैली का विकास नरसिंह वर्मन प्रथम के समय हुआ था, महामल के काल में। महामल उपाधि थी ना नरसिंह वर्मन प्रथम की, तो उसके समय जो मंदिर बने थे वो कौन सी शैली में बने थे? मामल शैली में। और ये जो मंदिर थे ये लगभग 640 ईस्वी में बनने प्रारंभ हुए और ये कब तक बनते रहे थे? 680 ईस्वी तक बनते रहे थे, ठीक है ना। दरअसल इसके अतिरिक्त दो प्रकार के मंदिर बने, एक तो मंडप बने थे, तो ये मंडप कोई ज्यादा महत्वपूर्ण नहीं है, मंडप तो जैसे महेंद्र वर्मन वाले वाले थे ना वैसे ही बने थे। <coughs> लेकिन मेन है ना इनके कौन से मंडप है? रथ या एकास्मक मंदिर है, रथ मंदिर या एकास्मक मंदिर। तो मामल शैली की जो एकास्मक मंदिर है उसमें द्रौपदी रथ सबसे छोटा है और धर्मराज रथ सबसे बड़ा है। इस रथ पर नरसिंह वर्मन की मूर्ति अंकित की गई है। तो ये जो रथ मंदिर है ना इनकी संख्या आठ है। कितनी है इनकी संख्या? आठ। बता देता हूं मैं। पहला जो रथ है वो कौन सा है? द्रौपदी रथ। दूसरा जो रथ है, पांडवों के नाम बता दो सबके जल्दी जल्दी, आपको पता ही है। बड़े सबसे भाई कौन थे? धर्मराज थे। युधिष्ठिर थे ना, तो धर्मराज रथ हो गया। उसके बाद में इनके भाई अर्जुन और भीम थे, तो भीम रथ हो गया। और चौथा कौन सा हो गया? अर्जुन रथ हो गया। और दो भाई और थे ना, नकुल और सहदेव, तो कौन से रथ हो गए? नकुल सहदेव रथ हो गए। अब कोई भी नया काम शुरू किया जाता है तो किसकी उपासना की जाती है सबसे पहले? गणेश जी की करते हैं ना, तो एक गणेश रथ हो गया। तो ये छह रथ तो आपको याद हो ही जाएंगे। मतलब पांडवों के खुद भाइयों के तो चार रथ हो गए, एक इनकी पत्नी थी द्रौपदी, इनका रथ हो गया, और एक जैसे गणेश जी की उपासना करते हैं सबसे पहले तो गणेश जी रथ हो गया। अब दो आपको याद रखने पड़ेंगे बस, एक है पिडारी रथ, कौन सा है? पिडारी रथ, और एक है वैल्य कटेत रथ, कौन सा रथ है? वैल्य कटेत रथ। ये आठ रथ मंदिर है यहाँ पे। और ये जो रथ मंदिर यहाँ पे बने हुए हैं ना, इन रथ मंदिरों को सप्तप गोड़ा कहते हैं। इन मंदिरों को क्या कहा जाता है? सप्तप गोड़ा रथ मंदिर कहते हैं, जो कहां पे बने हुए हैं?
महाबलीपुरम में बने हुए हैं, ठीक है ना। तो मैंने ये पहले ही स्पष्ट लिख दिया है ऊपर कि मामल शैली के जो मंदिर है उनमें सबसे छोटा रथ द्रौपदी का है, तो सबसे छोटी द्रौपदी थी तो सबसे छोटा द्रौपदी का रथ हो गया। और सबसे बड़ा भाई कौन था? धर्मराज यानी युधिष्ठिर था, तो धर्मराज का रथ है वो सबसे क्या है? बड़ा है। और पूछा जाए कि नरसिंह वर्मन की जो मूर्ति है ना वो किसके ऊपर स्थापित की गई है, तो नरसिंह वर्मन की जो मूर्ति है वो कौन से रथ पे स्थापित है? धर्मराज रथ पे स्थापित है। तो ये आठ रथ मंदिर हैं जिन्हें सप्तपगोड़ा कहा जाता है, ठीक है। ये जो रथ मंदिर है ना, ये पूछा जाए कि सारे के सारे रथ मंदिर किसको समर्पित किए गए हैं, तो ये सारे के सारे रथ मंदिर है ना ये शिव को समर्पित किए गए हैं। सारे के सारे रथ मंदिर किसको समर्पित हैं? शिव को समर्पित किए गए हैं, जो कहां पे है? महाबलीपुरम में है। समझ गए ना मेरी बात। तो ये रथ मंदिर है यहाँ के, ठीक है। तो ये वही है, ठीक है। इन रथ मंदिरों को सप्तपगोड़ा कहते हैं। ये रथ कौन कौन से हैं? द्रौपदी है, अर्जुन है, धर्मराज है, उसके बाद पिडारी है, नकुल सहदेव है, भीम रथ है, गणेश रथ है और वैल्य कठेत रथ है। अब पिडारी है ना, ये आपको याद रखना है कि यहाँ की एक देवी थी, उसका नाम पिडारी था, इसलिए पिडारी रथ पड़ गया। और वैल्य कठेत है ना, वहां पर एक तालाब बना हुआ है। क्या बना हुआ है? तालाब। तो इसलिए इसका नाम क्या पड़ गया? वैल्य कठेत पड़ गया, ठीक है ना। तो पिडारी रथ और वैल्य कठेत रथ अलग है, बाकी सारे आपको याद हो ही जाएंगे छह के छह रथ, ठीक है ना। और सारे के सारे रथ किसको समर्पित किए गए हैं? शिव को समर्पित किए गए हैं। और इन रथों को क्या कहते हैं? सप्त पगोड़ा कहा जाता है। क्या कहते हैं इन्हें? सप्त पगोड़ा इन रथ मंदिरों को कहा जाता है, जो कहां बने हुए हैं? महाबलीपुरम में, ठीक है। तो ये याद जरूर रखने, नरसिंह वर्मन जो फर्स्ट था उसके समय यह शैली चली थी, मामल शैली, जो बहुत ही इंपॉर्टेंट मानी जाती है, ठीक है। इसके बाद में अगली शैली आती है कौन सी? राज सिंह शैली। ये 680 से लेकर कब तक चलती रही थी? 800 ईस्वी तक चलती रही थी। अब पहले वाला जो मंदिर बने थे ना, पहले वाले महेंद्र वर्मन शैली, उसमें तो बस पहाड़ को काट दिया गया और उससे बस गुहा बन गई, मंदिर बन गया, मंडप बन गया, बस हो गया। उसके बाद में अगली शैली कौन सी आई? मामल शैली आई। मामल शैली में क्या किया गया कि जो पत्थर थे ना बड़े बड़े, वो काटे गए, पत्थर काटे गए थे, उनसे रथों की आकृति बनाई गई थी, ठीक है ना, उनसे रथों की आकृति बनी। अब तीसरी है राज सिंह शैली। राज सिंह शैली में ईंटों का भी प्रयोग हुआ था और पत्थरों का भी प्रयोग हुआ। पहले जो दोनों प्रकार की शैलियां थी ना, उनमें केवल पाषाण ही थे, मतलब एक में तो पहाड़ को काट कर बना दिया, एक में पाषाण लेकर बना दिए, लेकिन इसमें ईंटों और पाषाणों दोनों का प्रयोग किया गया था। ये इमारती मंदिर थे। इमारती मंदिर समझते हो ना आप, जैसे अपने इमारतें बनाते हैं, घर बनाते हैं, तो एक्चुअल में अपन ईंटें और पत्थर लाते हैं फिर उसका निर्माण करते हैं, तो वो इमारती कहलाते हैं। वो तो बस वैसे ही जहां पे पहाड़ थे ना उनको काट कर ही उनका निर्माण कर दिया गया था पहले वाले दोनों, ठीक है। तो ये इमारती मंदिर थे, ठीक है।
महाबलीपुरम है ना, वहां का तटीय सौर मंदिर इस शैली का प्रथम उदाहरण है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ये जो मंदिर महाबलीपुरम में बना हुआ है और ये जो तटीय सौर मंदिर है ना, ये राजसिंह शैली का महत्वपूर्ण उदाहरण माना जाता है, ठीक है ना। तो ये राजसिंह शैली का काफी बड़ा उदाहरण है। कौन सा? महाबलीपुरम का तटीय सौर मंदिर। ये जो सौर मंदिर है ना, ये दरअसल उच्च शिक्षा का भी प्रमुख केंद्र था। यानी पुराने समय में यहाँ पर जो लोग हैं ना, वो शिक्षा प्राप्त करने भी आते थे। कहां पर? महाबलीपुरम के सौर मंदिर में, ठीक है। कांची का कैलाशनाथ मंदिर है ना, वो भी इसका उदाहरण है। इसके अलावा बैकुंठ पेरुमल मंदिर है, वो भी कौन से का उदाहरण है? इसी शैली का उदाहरण है। ईश्वर मंदिर और मुकुंदपुर मंदिर भी राजसिंह शैली के हैं। ये भी दोनों कांची में ही पड़ते हैं। दोनों कहां पड़ते हैं? कांची में है। एक तो ईश्वर मंदिर है, एक मुकुंदपुर मंदिर है। अकाट का पनमलाई मंदिर भी कौन सी शैली में बना हुआ है? राजसिंह शैली में बना हुआ है। यानी अकाट में जो पनमलाई मंदिर है वो कौन सी शैली का मंदिर माना जाता है? राजसिंह शैली का मंदिर माना जाता है। क्या हुआ गौरव जी? मैप टेम्पल था। कांची के कैलाशनाथ मंदिर का निर्माण, हाँ मैप टेम्पल, ठीक है, समझ गया, ठीक है। कांची के कैलाशनाथ मंदिर का निर्माण नरसिंहवर्मन द्वितीय के काल से शुरू हुआ था। यानी किसके काल में प्रारंभ हुआ था? नरसिंहवर्मन सेकंड के काल में। और परमेश्वर वर्मन सेकंड के समय इसका निर्माण पूर्ण हुआ था। कौन से? कांची के कैलाश मंदिर का, ठीक है ना। तो राजसिंह शैली में आपको इतना याद रखना है कि इसमें जो मंदिर थे ना, वो दरअसल पाषाण और ईंटों से बनाए गए। ये दरअसल जो मंदिर थे ना, वो इमारती मंदिर थे। कैसे मंदिर थे? इमारती मंदिर थे। एक्चुअल में ये जो मंदिर थे ये विशाल थे, मतलब पहले वाले मंदिरों की तुलना में कैसे थे? विशाल मंदिर बनाए गए थे। और ये जो मंदिर है ना, इनमें पूरी तरह से जो द्रविड़ शैली है उसकी झलक दिखाई देती है। जो द्रविड़ शैली विकसित हुई थी ना दक्षिण भारत में, जिसमें कलशनुमा या अष्टभुजाकार जो शिखर था, जो बड़े विशाल मंदिर बने हुए थे, तो उनकी झलक है ना वो कौन सी शैली में दिखाई देती है? राजसिंह शैली में दिखाई देती है। मंदिरों के उदाहरण जरूर याद रखने हैं। एक तो महाबलीपुरम का कौन सा मंदिर था? सौर मंदिर था। कैंची कांची का कौन सा मंदिर था? कैलाश मंदिर था। बैकुंठ का कौन सा मंदिर था? पेरुवल मंदिर। कांची के ही कौन से मंदिर थे? ईश्वर मंदिर। कांची का ही कौन सा मंदिर? मुकुंदपुर मंदिर। अकाट का कौन सा मंदिर? पनमलाई मंदिर। तो ये सारे के सारे हैं ना, ये कौन सी शैली में बने हुए हैं? राजसिंह शैली में। जो कांची के कैलाशनाथ मंदिर का निर्माण किसके समय पूर्ण हुआ था? परमेश्वर वर्मन सेकंड के समय पूर्ण हुआ। तो ये अपनी तीसरी शैली हो गई, जो कौन सी थी? राजसिंह शैली, ठीक है।
उसके बाद में अंतिम जो शैली है वो कौन सी थी? नंदीवर्मन या अपराजित शैली। कौन सी थी? नंदीवर्मन या अपराजित शैली। और ये कब से कब तक चली थी? 800 ईस्वी से 900 ईस्वी तक। 800 से लगभग 900 ईस्वी तक चली थी नंदीवर्मन या कौन सी थी ये? अपराजित शैली थी। याद रखना है कि ये जो शैली थी ना, ये वैसे यदि अपन बात करें तो ये नंदीवर्मन, नंदीवर्मन जो सेकंड और नंदीवर्मन तृतीय, यानी इन दोनों के अनुसार इन मंदिरों का निर्माण किया गया था। और बाद में जो इनका अंतिम शासक हुआ था ना अपराजित, उनके समय तक ये चलता रहा था। इस शैली में जो मंदिर थे ना वो अपेक्षाकृत कैसे बने थे? छोटे बने थे। इनमें ईंटों का ही प्रयोग किया गया था। केवल किसका प्रयोग किया गया? ईंटों का प्रयोग किया गया। और ये छोटे-छोटे मंदिर होते थे, मतलब सारी बनावट तो पूरी होती थी मंदिर में, मतलब उसमें मंडप भी बना है, उसमें प्रदक्षिणा पथ गृह भी बना है, अंतराल भी बना है, सब कुछ था, लेकिन मंदिर अपेक्षाकृत कैसे थे? छोटे थे। ठीक है, अब चार प्रकार हो गए मंदिरों के। पहला जो मंदिर था वो मंडपनुमा था, वो तो किसमें था? महेंद्र वर्मन शैली में। दूसरे में मंडप और रथ आ गए थे, वो मोमल शैली में। तीसरे में विशाल मंदिर आ गए थे, वो राज सिंह शैली में। और चौथी में छोटे मंदिर आ गए थे, वो कौन सी थी? नंदीवर्मन या अपराजित शैली। तो इस प्रकार से यहाँ पर मंदिर बने थे। इसमें कांची का मुक्तेश्वर मंदिर और मतकेश्वर मंदिर, मुक्तेश्वर मंदिर और मतकेश्वर मंदिर, गुड्डी मलम का परशुरामेश्वरम मंदिर, ये सारे के सारे इसके क्या माने जाते हैं? प्रसिद्ध माने जाते हैं। ठीक है ना। ओरागडम का वाडा मलीश्वर मंदिर भी इस शैली का प्रमुख उदाहरण है। तो ये सारे के सारे तमिलनाडु में ही पड़ते हैं। सारे क्षेत्र कहाँ पे हैं? तमिलनाडु में। यानी कांची का तो मुक्तेश्वर मंदिर और मतकेश्वर मंदिर, गुड्डी मलम का परशुरामेश्वरम मंदिर, ओरागडम का वाडामलीश्वर मंदिर, सारे के सारे इस शैली के उदाहरण माने जाते हैं। जो तिरुतेन का वीरटानेश्वर मंदिर भी है ना, वो भी नंदीवर्मन शैली का प्रमुख मंदिर माना जाता है। तो ये अपनी मंदिर निर्माण की शैलियां हो गई। ठीक है ना। तो सबको बहुत बहुत धन्यवाद जुड़ने के लिए। और कल अपने पढ़ेंगे आगे हर्षवर्धन वाला, हर्षवर्धन पुष्यभूति वंश पढ़ेंगे, तो कल भी जरूर जुड़ें। बाद में इनके एक साथ क्वेश्चन करवा दूंगा सबके। ठीक है ना। तो सबको बहुत बहुत धन्यवाद जुड़ने के लिए। और आप या आपका कोई मित्र यदि Unacademy का कोर्स लेना चाहता है तो मेरा रेफरल कोड यूज कीजिएगा DAM10। वो इसमें नहीं है मीनाक्षी मंदिर, वो अलग है, वो आगे कराएंगे अपन। ठीक है ना। तो पल्लवों का नहीं था वो। ठीक है, DM10 use कीजिएगा जिससे आपको 10% का डिस्काउंट मिलेगा। Unacademy को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। तो सबको बहुत बहुत धन्यवाद।